कलानाम प्रवरम चित्रम धर्म कामार्थ मोक्षदम सूत्र कहाँ पर उल्लेखित है? तो इस सूत्र को लिखा है मार्कंड ऋषि जी ने अपने चित्र सूत्र में। आंसर है ऑप्शन बी। मार्कंड ऋषि ने कितने प्रकार के पुरुषों का उल्लेख अपने ग्रंथ में किया है? मार्कंड ऋषि ने पांच प्रकार के पुरुष बताए हैं, जो कि हैं हंस, भद्र, मालद्य, रोचक और शशक। मार्कंड ऋषि ने कितनी प्रकार की स्त्रियों को का वर्णन किया है? तो इन्होंने बताई है पांच प्रकार की, हस्तिनी, शंखिनी, पद्मिनी, डंकिनी। आंसर है ऑप्शन सी पांच। चित्र सूत्र में गायक और बाजे वाले को किस तरह के परिधान में चित्रित करने का उल्लेख है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, भड़कीले रंग के परिधान। किस समकालीन समालोचक ने रस को मूलतः आनंदमय माना है? तो आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, डॉक्टर नगेंद्र ने रस को मूलतः आनंदमय माना है। भारतीय डैश को चारों वेदों का सार कहा गया है। तो भारतीय संगीत को चारों वेदों का सार कहा गया है। आंसर है ऑप्शन बी। भारतीय संस्कृति में किसे परम चित्र कहा गया है? भारतीय संस्कृति में नृत्य को परम चित्र कहा गया है। महाकवि कालिदास ने किस कला को श्रेष्ठ माना है? महाकवि कालिदास ने नृत्य कला को श्रेष्ठ माना है। आंसर है ऑप्शन सी। किस सौंदर्य को मनोरम या मनोहर कहा जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, सापेक्ष सौंदर्य को मनोरम या मनोहर कहा जाता है। किसे धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का साधन कहा गया है? तो कला को कहा गया है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का साधन। किसने समस्त सौंदर्य और कला का मूलाधार परमात्मा को माना है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, शंकराचार्य जी ने समस्त सौंदर्य और कला का मूलाधार परमात्मा को माना है। किसने रस पर टीका की है? आंसर है ऑप्शन बी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने रस पर टीका की है। किसने कहा है रस का तत्व है चमत्कार? तो रस का तत्व चमत्कार कहा है ऑप्शन सी, विश्वनाथ जी ने। ग्रंथ चमत्कार चंद्रिका के रचयिता कौन है? ग्रंथ चमत्कार चंद्रिका लिखी है विश्वेश्वर जी ने। आंसर है ऑप्शन ए। किसने चमत्कार को रमणीयता के रूप में देखा है? चमत्कार को रमणीयता के रूप में देखा है पंडित जगन्नाथ जी ने। आंसर है ऑप्शन ए। किसके अनुसार कला आदर्श सौंदर्य का वक्तव्य है? कला को आदर्श सौंदर्य का वक्तव्य कहा है कुमार स्वामी जी ने। आंसर है ऑप्शन ए। सौंदर्य के कितने प्रकार होते हैं? सौंदर्य के प्रकार होते हैं ऑप्शन बी दो।
किसने आनंद को समस्त जीवन का तत्व कहा है जिसकी अनुभूति रस से तत्काल होती है? तो ये बात कही है ऑप्शन बी मम्मट ने। उन्होंने कहा है कि आनंद समस्त जीवन का तत्व है जिसकी अनुभूति रस से तत्काल होती है। किसने कहा है कि श्री शंकुक प्रथम शास्त्राकार हैं जिन्होंने रस के दो स्वरूपों को स्पष्ट किया है? ये की कहा है ऑप्शन डी कांतिचंद्र पांडे जी ने। ग्रंथ श्रृंगार प्रकाश के रचयिता कौन है? तो ग्रंथ श्रृंगार प्रकाश लिखा है राजा भोज ने। आंसर है ऑप्शन ए। किसने रस की अनुभूति को ब्रह्मानंद सहोदर की संज्ञा दी है? तो रस को अनु, रस की अनुभूति को ब्रह्मानंद सहोदर की संज्ञा दी है ऑप्शन ए विश्वनाथ जी ने।